अस्सलामुअलैकुम doston doston आज की इस video में हम बात करेंगे कि जब तीन भाई अपनी bahan को एक नेक आबिद शख्स के पास छोड़कर सफ़र पर चले गए ताकि वो उनकी bahan की हिफाजत करेगा और उससे तमाम बुरी चीज़ों से महफूज रखेगा। फिर उसके बाद उस आबिद शख्स ने उनकी bahan के साथ Jo Kiya उसे देखकर आप hairan रह जाएंगे और आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपसे गुजारिश है इस video को आखिर तक ज़रूर देखते रहें और video को लाइक करने के साथ ही channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए देखते हैं video. बनी इज़राइल में एक आबिद शख्स था। उस ज़माने में उससे बड़ा कोई आबिद न था। उस बस्ती में तीन भाई थे। उनकी एक bahan थी जो कुंवारी थी। उसके सिवा उन तीनों bhaiyon की कोई bahan नहीं थी। इत्तेफाकन उन तीनों bhaiyon को कहीं शहर में किसी ज़रूरी काम के लिए लंबी मुद्दत के लिए जाना पड़ गया। उन bhaiyon को ऐसा कोई शख्स नज़र नहीं आया जिसके पास अपनी bahan को छोड़कर जाते और वो उस पर भरोसा करते। लिहाजा सब bhaiyon ने इस राय पर इत्तेफाक किया कि अपनी bahan को उस आबिद के सुपुर्द करके जाएं। वो आबिद उनके ख्याल के मुताबिक तमाम बनी इज़राइल में एक परहेजगार आदमी था। चुनाचे उसके पास आए और अपनी bahan को उनके हवाले करने की दरख्वास्त की कि जब तक हम शहर से वापस न आए आप हमारी bahan का ख्याल रखिए। आबिद ने इनकार किया और उनसे उनकी bahan से खुदा की पनाह मांगी। वो ना माने और इसरार करते रहे कि उनकी bahan को अपनी निगरानी में रखना मंजूर कर लें। हत्ता कि आबिद ने उनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और कहा कि अपनी bahan को मेरे इबादत खाने के सामने इसी घर में छोड़ जाओ। उन्होंने एक मकान में अपनी bahan को छोड़ दिया और चले गए। वो लड़की आबिद शख्स के करीब एक मुद्दत तक रहती रही। आबिद उसके लिए खाना लेकर चलता और अपने इबादत खाने के दरवाजे पर रखकर दरवाज़ा खटखटाता और वापस अंदर चला जाता। लड़की घर से आती और खाना लेकर चली जाती। फिर शैतान ने आबिद शख्स को बहकाना शुरू कर दिया। इब्तिदा में उसको खैर की तरकीब देता रहा और लड़की का दिन में इबादत खाने तक आना उस पर घना जाहिर करता रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लड़की दिन में खाने के लिए घर से निकले और कोई आदमी इसको देखकर इसके इज्जत को ख़राब कर दे। बेहतर यह है कि इसका खाना लेकर इसके दरवाजे पर रख आया करो, इस पर तुमको अज्र अजीम मिलेगा। गर्ज ये कि आबिद खाना लेकर उसके दरवाजे पर जाने लगा। एक मुद्दत के बाद शैतान उसके पास आया, उसको तरकीब दी और इस बात पर उभारा कि अगर तू इस लड़की से बातचीत कर लिया तो तेरे कलाम से ये लड़की मानूस हो जाएगी, क्योंकि तुम एक इबादत करने वाले एक नेक इंसान हो। doston, अगर video पसंद आ रही है तो इसको लाइक करते रहिए। और इस लड़की को तन्हाई से भी डर लगता होगा। शैतान ने उसका पीछा न छोड़ा, हत्ता कि वो आबिद आदमी उस लड़की से बातचीत करने लगा। इबादत खाने से उतरकर उसके पास आने जाने लगा। फिर शैतान उसके पास आया और कहा कि बेहतर है कि तुम इबादत खाने के दरवाजे पर और वो लड़की अपने घर के दरवाजे पर बैठकर दोनों बाहम बातें किया करो, ताकि उसको आपसे उनुस हो जाए और आप उसको नेक रास्ते पर लाने की तरकीब जारी रखो। आखिरकार शैतान ने उसको इबादत खाने से उतारकर दरवाजे पर ला बिठाया। लड़की भी घर से दरवाजे पर आ गई और दोनों बाहम बातें करने लगे।
एक ज़माने तक ये हाल चलता रहा। फिर शैतान ने आबिद को कारे खैर के लालच दिए और कहा कि बेहतर है कि खुद लड़की के घर के करीब जाकर बैठो और हम कलामी किया करो, इसमें ज़्यादा अच्छी बात है। आबिद शख्स ने ऐसा ही किया। शैतान ने फिर तहसील सवाब के लालच दिए और कहा, अगर लड़की के दरवाजे के करीब हो जाओ तो बहुत ज़्यादा बेहतर है, ताकि उसको दरवाजे तक आने की भी तकलीफ ना उठानी पड़े। आखिरकार आबिद ने यही किया। अपने इबादत खाने से लड़की के दरवाजे पर आकर बैठता और बातें किया करता था। एक अरसे तक यही कैफियत रही। शैतान ने फिर आबिद को उभारा कि अगर घर के अंदर जाके बातें किया करो तो बहुत ज़्यादा बेहतर है, ताकि लड़की बाहर ना आए और कोई आदमी उसका चेहरा ना देख सके। गर्ज ये कि आबिद ने यह तरीका इख्तियार किया कि लड़की के घर के अंदर जाकर दिन भर उससे बातें किया करता था और रात को अपने इबादत खाने में चला आता। उसके बाद शैतान उसके पास आया और लड़की की खूबसूरती उस पर जाहिर करता रहा, यहाँ तक कि आबिद ने लड़की के जानों पर हाथ मारा और उसके रुखसर का बोसा लिया। फिर रोज बरोज शैतान लड़की को उसकी नजरों में आराइश देता रहा और उसके दिल में गलवा करता रहा, हत्ता कि वो इससे ममूलाबस हो गया। लड़की ने हामला होकर एक लड़का जना। फिर शैतान आबिद के पास आया और कहने लगा, अब बताओ, अगर इस लड़की के भाई आ गए और उसका बच्चा देखा तो तुम क्या करोगे? मैं तो डरता हूँ कि तुम जलील और रुसवा हो जाओगे। शहर में तुम्हारी कितनी इज्जत है, लोग तुम्हारे बारे में क्या ख्याल करेंगे, तुमको संसार कर देंगे। तुम ऐसा करो, इस बच्चे को कत्ल करके जमीन में गाड़ दो कि लड़की जरूर इस मामले को अपने भाइयों से छुपा देगी, इस खौफ से कि कहीं वो जान ना ले कि तुमने इसके साथ क्या हरकत की। आबिद शख्स ने ऐसा ही किया, छोटे बच्चे को कत्ल करके जमीन में गाड़ दिया। फिर शैतान ने उससे कहा, क्या तुम यकीन करते हो कि ये लड़की तुम्हारी नाशाइस्ता हरकत को अपने भाइयों से पोशीदा रखेगी? हरगिज नहीं। तुम इस लड़की को कत्ल करके इसको भी जमीन में गाड़ दो ताकि मामला साफ हो जाए। उसके बाद आबिद शख्स ने लड़की को कत्ल किया और बच्चे समेत जमीन में गाड़ दिया। एक मुद्दत गुजरने के बाद लड़की के भाई शहर से वापस आए और आबिद के पास जाकर अपनी बहन का हाल पूछा। आबिद ने उनको उसके मरने की खबर दी। अफसोस जाहिर करके रोने लगा और कहा, वो बड़ी नेक बीवी थी, देखो ये उसकी कब्र है। भाई कब्र पर आए और उसके लिए दुआएं खैर की। कुछ दिन रोए और उसके बाद अपने घरों में जाकर अपने मामूल के कामों में मशरूफ हो गए, क्योंकि वो लोग उस आबिद शख्स पर एतबार करते थे कि वो एक नेक इंसान था। एक दिन तीनों भाई सो रहे थे। शैतान उनको ख्वाब में एक मुसाफिर आदमी की सूरत में बनकर आया। पहले बड़े भाई के पास गया और उसकी बहन का हाल पूछा। उसने आबिद का उसके मरने की खबर देना और उस पर अफसोस करना और मकाम में कब्र दिखाना बयां किया। शैतान ने कहा, सब झूठ है, तुमने क्यों कर उस बहन का मामला सच मान लिया? आबिद ने तुम्हारी बहन से बदफेली की थी, वो हमला हो गई थी और एक बच्चा भी जना था। आबिद ने तुम्हारे डर के मारे उस बच्चे को कत्ल कर दिया और उसकी माँ समेत उसको जिबा किया और गड्ढा खोदकर दोनों को उसमें डाल दिया। जिस घर में वो थी उसके अंदर दाखिल होने में वो घड़ा दाहिनी जानी पड़ता है। तुम चलो और उस घर में जाकर देखो, तुमको वहाँ दोनों माँ बेटा एक जगह मिलेंगे, जैसा कि मैं तुमसे बयां कर चुका हूँ। फिर शैतान मंझले भाई के ख्वाब में आया और उससे भी ऐसा ही कहा। फिर छोटे के पास गया और उससे भी यही ख्वाब बयां किया और यही गुफ्तगू कि जब सुबह हुई तो तीनों भाइयों बेदार हुए और तीनों अपने अपने ख्वाबों से ताज्जुब में थे। हर एक आपस में एक दूसरे से ख्वाब बयां करने लगा कि मैंने रात अजीबो गरीब ख्वाब देखा है। सब ने बाहम जो देखा था एक दूसरे से बयां किया। बड़े भाई ने कहा, यह ख्वाब फ़कत एक ख्याल है और कुछ नहीं, ये जिक्र छोड़ो और अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो जाओ। छोटा कहने लगा, मैं तो जब तक उस मुकाम को देख न लूँ मुझे सब्र और चैन नहीं आएगा। आखिरकार तीनों भाई चले, जिस घर में उनकी बहन रहती थी वहां गए, दरवाज़ा खोला, जो जगह ख्वाब में बताई गई थी उस जगह को खोदा। जैसे ही खोदा, अपनी बहन और उसके बच्चे को उस घड़े में जिवा किया हुआ पाया। उन्होंने आबिद से कुल कैफियत दरियाफ्त की। आबिद ने अपने जुर्म का इकरार कर दिया। उसको पकड़कर बादशाह के पास ले गए, क्योंकि वो शख्स ने इकबाल जुर्म कर लिया था, इसलिए बादशाह ने उसको सजा ए मौत की सजा सुना दी और फिर फौरन फांसी देने का हुक्म सादर फरमा दिया। बादशाह के सिपाही उसको पकड़कर फांसी देने के लिए तख्ते पर ले गए। जब उसको दीवार पर खड़ा किया गया तो शैतान उसके पास आया और कहा, तुमने मुझे पहचाना? मैं ही तुम्हारा वो साथी हूँ जिसने तुमको औरत के फितने में डाल दिया, यहाँ तक कि तुमने उसको हमला कर दिया और उसके बाद उसको कत्ल करके जमीन में डाल दिया। अब अगर तुम मेरा कहना मानो और मुझको सजदा कर दो तो मैं तुमको इस मुसीबत से आज़ाद कर सकता हूँ, मैं तुमको निजात दिला दूंगा। आबिद ने अपने सर पर मौत मंडराती हुई देखी तो फौरन शैतान के आगे सजदा कर दिया और खुदा ताला के दरबार में काफिर हो गया। जैसे ही आबिद ने शैतान को सजदा किया, शैतान ने भरपूर कहका लगाया और वहां से गायब हो गया। शैतान उसको उसके साथियों के कब्जे में छोड़कर चला गया। उन्होंने तख्ता दार खींचा और आबिद शख्स अपने अंजाम को पहुंचा। वो आदमी जो सारी उम्र अल्लाह ताला की इबादत करता रहा, सजदे करता रहा, पूरी जिंदगी कोई गुनाह नहीं किया था, वो आदमी शैतान के बहकावे में आकर उसका इख्तिताम कुफ्र पर हो गया। मेरे मोहतरम अजीज doston, कहते हैं कि शैतान का सबसे खतरनाक वार मौत के वक्त होता है। हमें अल्लाह ताला से हमेशा ये दुआ करनी चाहिए कि हमारा इख्तिताम कलमे पर हो और मरते वक्त अल्लाह ताला हमको कलमा नसीब करे। मेरे अजीज doston, अंदाज़ा कीजिए कि शैतान हमारा किस कदर संगीन दुश्मन है और उसके वार किस कदर खतरनाक है। हमें चाहिए कि इस वाक्य से सबक हासिल करें और शैतान के हथकंडों से अपने आप को बचाएं। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बुल।